मूवी की स्टार्टिंग में हम मेरी नाम की एक लड़की को देखते हैं। मेरी अभी अभी उठी थी और उठने के बाद वो अपने रूममेट जैक को भी उठाने के लिए जाती, क्योंकि उन्हें अपने काम के लिए जरा लेट हो गया था। मेरी और जैक के दोनों एक दूसरे के बहुत ही अच्छे दोस्त थे। वो दोनों ही फ़र्स्ट ग्रेड से फ्रेंड्स थे। वो दोनों फिर अपने काम के लिए निकल जाते हैं। जैक मेरी को उसकी डेस्टिनेशन पर उतार देता है। जैक एक कॉफ़ी शॉप में काम करता था तो वहाँ पर वो चला गया। वही कॉफ़ी शॉप में और एक आदमी काम करता था, जिसका नाम था डैनली। डैनली ब्लैक था तो उसका बॉस उसे कहता है कि इस ब्लैक फ्राइडे पर भी तुम काम करना। ये सुनकर डैनली बहुत गुस्सा हो जाता है। उसे कहता है कि तुम रेसिस्ट हो। ब्लैक फ्राइडे पर भी मुझे काम करने के लिए कह रहे हो। एक शर्म की बात है। उसका बॉस के साथ झगड़ा हो जाता है। तभी वहाँ पर जैक आया। वो आदमी अब जैक पर भी गुस्सा हो जाता है, क्योंकि जैक कभी कभी कॉफ़ी शॉप में मस्ती करता है। उसे कहता है कि बहुत जल्द यहाँ पर कैमरा लगने वाला है, फिर तुम्हारी सारी मस्ती बाहर निकलेगी। उसके जाने के बाद डैनली और जैक बातें करने लगते हैं। वो मेरी के बारे में बात करते हैं। उनकी बातों से हमें पता चलता है कि जैक मेरी को पसंद करता है। उसने अभी तक ये बात मेरी को पता ही नहीं थी। डैनली उसे कहता है कि तुम उसके साथ बात आगे क्यों नहीं बढ़ाते? जैक कहता है कि अगर मैं उसके साथ रिलेशनशिप स्टार्ट करता हूँ तो हमारे बीच में चीज़ें वियर्ड हो सकती है। वो मेरी रूममेट है। रूममेट के साथ इंटीमेट होना ज़रा अजीब हो सकता है। जैक उसे बताता है कि आज रात मुझे मेरी के साथ हाई स्कूल रियूनियन में जाना है। रात में जैक के पास मेरी आई। मेरी उसी कॉफ़ी शॉप में कपड़े चेंज कर रही थी। तभी वहाँ पर बैठे दो लड़की मेरी का वीडियो बनाने लग जाते हैं। ये देखकर जैक उनकी वीडियो के सामने अपनी पैंट उतार देता है और कहता है कि अब इसकी वीडियो बनाओ। जैक ने उनकी हरकतों की वजह से उन्हें यहाँ से भगा दिया। ड्रेस चेंज करने के बाद मेरी जैक को ड्रेस दिखाती है। उसे पूछती है कि मैं कैसे लग रही हूँ। उसकी ड्रेस देखकर जैक कहता है कि तुम मैकडोनल्ड्स की एम्प्लॉय लग रही हो। ये सुनने के बाद मेरी ड्रेस चेंज कर लेती है। दोनों जब बात करते हैं तो उससे हमें पता चलता है कि इन्हें फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स थी। दोनों ने अभी तक अपने पानी का बिल पे नहीं किया था। इसके बाद नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि मेरी नोटिस करती है कि उनका पानी अब बंद हो चुका है। मेरी को फिर अपने टॉयलेट का पानी यूज़ करना पड़ता है। इसके बाद वो दोनों ही स्कूल के रियूनियन में जाते हैं। यहाँ पर रिसेप्शन पर उनकी पुरानी फ्रेंड थी। जैक फिर उसके पास उसके साथ फ्लर्ट करने के लिए जाता है। वो लड़की उसे कह देती है कि मैं ऑलरेडी मैरिड हूँ। ये सुनकर जैक को ज़्यादा कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ता। इसके बाद जैक और मेरी अंदर जाकर ड्रिंक लेते हैं। तभी वहाँ पर जैक का पुराना दोस्त आता है। वो भी जैक की तरह ही हरकतें कर रहा था। इसी वजह से मेरी उसे अदर जैक कहती है। जैक अपने दोस्त को देखकर ज़्यादा खुश नहीं होता। वहाँ पर वो फ्रेंड सिर्फ़ लड़कियों के लिए आया हुआ था। मेरी भी फिर अपने काम पर लग जाती है। उसे अपने क्लास में एक लड़का बहुत पसंद था। उसका नाम था बॉबी। वो उसके पास जाकर उससे फ्लर्ट करने लग जाती है। पैरेलल में जैक एक लड़की के पास आकर बैठ जाता है। वो लड़की फिर अपने हस्बैंड की तरफ़ इशारा कर देती है। कहती है कि मेरा हस्बैंड है। उसका हस्बैंड भी दूसरी लड़कियों के साथ फ्लर्ट कर रहा था। इस बात की वजह से वो बहुत ही अपसेट थी। जैक फिर उसे सीड्यूस कर लेता है और इंटीमेट होने के लिए पूछता है। वो लड़की इसके लिए मान जाती है। वो दोनों फिर एक रूम में गए। वहीं पर जैक ब्रैंडन नाम के एक लड़के से मिलता है, जो कि एडल्ट वीडियोस बनाता था। ब्रैंडन गे था। ब्रैंडन गे था और उसका हस्बैंड भी था, जिसका नाम था बॉबी। ये सुनकर जैक हंसने लग जाता है, क्योंकि मेरी बॉबी के पास ही फ्लर्ट करने के लिए गई थी। इसके बाद वो ब्रैंडन को मेरी और बॉबी के पास लेकर आता है।
सच जानने के बाद मेरी भी डिसअपॉइंट हो जाती है। यहाँ पर ब्रैंडन मेरी को देखकर हैरान था, क्योंकि उसने उसकी वीडियो एडल्ट वेबसाइट पर देखी हुई थी। जो लड़के उसकी वीडियो शूट कर रहे थे, उन्हीं लड़कों ने अपलोड कर दी थी और अब वो वायरल हो चुकी थी। थ्री आवर्स में उस पर टू हंड्रेड थाउज़ेंड व्यूज़ आ गए थे। ये बताने के बाद ब्रैंडन मेरी के साथ एक फ़ोटो लेता है, क्योंकि अब वो एक सेलिब्रिटी बन गई थी। इसके बाद वो घर पर आते हैं और घर आते उनके लाइट्स ऑफ़ हो जाते हैं। उन्होंने अपने इलेक्ट्रिसिटी बिल भी पूरी तरीके से पे नहीं किया था। वो दोनों फिर बैठकर अपनी फाइनेंशियल प्रॉब्लम डिस्कस करने लगते हैं। जैक को आइडिया आता है कि क्यों ना वो एडल्ट मूवीज़ बनाए और वहाँ से वो पैसे कमा सकते हैं। ये सुनकर मेरी बिल्कुल राज़ी नहीं होती। पर जैक कहता है कि दोनों वीडियोस बनाकर रिच बन सकते हैं। वो फिर भी राज़ी नहीं हो रही थी और थोड़ा सा हिचकिचा रही थी। अब जैक उसे रोज ये सवाल पूछने लगता है। वो उसे कॉफ़ी शॉप में कहता है, सिर्फ़ हम दोनों ही इंटीमेट होंगे। हम दोनों सिर्फ़ एक्टिंग करेंगे और कुछ नहीं। मेरे को ये सब बहुत ही अजीब लगता है, क्योंकि जैक उसका रूममेट है। जैक कहता है कि सिर्फ़ वीडियो के लिए हम एक्टिंग करने वाले, कुछ भी होगा नहीं। वो फिर रात में मेरी से और एक बार पूछता है तो मेरी मान जाती है। नेक्स्ट डे फिर वो डैनली की मदद लेने के लिए जाता है। वो तीनों मिलकर फिर एडल्ट मूवी के लिए कास्ट ढूँढने जाते हैं। इसमें बहुत सारे लोगों को सिलेक्ट कर लेते हैं। इस फ़िल्म का प्रोड्यूसर और करने तो डैनली ही होता है। कास्ट डिसाइड करने के बाद जैक इन सबको रोल दे देता है। वो लोग स्टार वॉर्स की मूवी पर एक पैरोडी बनाने वाले थे। वो सभी लोग अपना कैरेक्टर देखकर खुश हो जाते हैं। सब कुछ सेट हो गया था। जैक ने स्टूडियो के लिए एक बिल्डिंग रेंट पर ली थी। इसके बाद वो सभी लोग नाइट शूट करते हैं। उन सब के लिए कॉस्ट्यूम थे। वो सब लोग बहुत ही अच्छी तरीके से शूट करते हैं। सभी बहुत खुश थे। शूट के बाद सब लोग घर चले जाते हैं। नेक्स्ट डे जब वो शूटिंग के लिए आए तो इस बार बिल्डिंग को बुलडोजर गिरा रहा था। ऑलरेडी बिल्डिंग सेल हो चुकी थी और उनके साथ धोखा हुआ था। उनके सारे इक्विपमेंट्स, कैमरा, इस सब कुछ बिल्डिंग में था। अब ये सब देखने के बाद वो सभी बहुत सैड हो जाते हैं। उनका बहुत नुकसान हो गया था। अब उनके पास पैसे भी नहीं थे कि दोबारा वो सामान खरीद सके। ये देखकर वो बहुत दुखी हो जाते हैं। इसके बाद वो सब लोग कॉफ़ी शॉप पर आए, जहाँ पर जैक काम करता था। अब जैक बहुत ही सैड था और गुस्से में भी था, क्योंकि ये मूवी बनाने के लिए ऑलरेडी उन्होंने पैसे एडवांस में लिए थे। अब उनके पास कुछ नहीं बचा था। अब कैमरा भी नहीं है तो शूट नहीं कर पाएँगे। इसी बीच वहाँ पर एक आदमी कैपेचिनो लेने के लिए आता है और जैक को एक आइडिया आया। वो जाकर कुछ ढूँढने लग जाता है। एक्चुअल में उसके बॉस ने कहा था कि यहाँ पर कैमरा लगने वाला है और ये कैमरा वो कहीं पर छुपा कर रखेगा। तो जैक यही कैमरा ढूंढ रहा था और ये उसे मिल भी जाता है। अब जैक उनसे कहता है कि अब यही हमारा स्टूडियो बनेगा। सब लोग इस प्लान के लिए मान जाते हैं। शॉप बंद होने के बाद वो लोग अपनी फ़िल्म शूट करते हैं। सब कुछ बहुत ही अच्छे से चल रहा था, पर तभी वहाँ पर एक कस्टमर आ गया। जैक उसे जल्दी से कॉफ़ी देकर वहाँ से भगा देता है। इसके बाद फ़िल्म की शूटिंग कंप्लीट हो जाती है। सब लोग घर चले गए और नेक्स्ट डे जैक और मेरी का सीन था, इसलिए दोनों बहुत ही ज़्यादा नर्वस थे। हम जैक को देखते हैं और उसे देखकर हम समझ पाते हैं कि मेरी को बहुत पसंद करता था। मेरी जब सो रही थी तो जैक उसे ब्लैंकेट से कवर भी करता है ताकि उसे ठंड ना लगे। इसके बाद नेक्स्ट सीन में सब लोग फिर से शूट के लिए आते हैं। शूटिंग के पहले जैक और मेरी दोनों बात करते हैं। उनकी बातों से पता चलता है कि सिर्फ़ जैक ही नहीं तो मेरी भी बहुत ही नर्वस थी। इसके बाद शूटिंग स्टार्ट होती है और अपनी नर्वसनेस की वजह से वो सही से एक्टिंग भी नहीं कर पाते। उनकी एक्टिंग देखकर क्रू भी डिसअपॉइंटेड हो गया था, पर वो कुछ भी कहते नहीं। अब इसी शूट से उन्हें काम चलाना पड़ेगा। वो दोनों फिर शूट के बाद बात करने की कोशिश करते हैं, पर दोनों अभी भी नर्वस ही थे।
हम मेरी को नोटिस करते हैं तो उसे भी जैक के लिए फीलिंग्स आ गई थी। वो उसे पसंद करने लग गई थी। इसके बाद वो दोनों घर आए। घर आने के बाद वहाँ पर लाइट्स ऑन हो गई थी। किसी ने उनका इलेक्ट्रिसिटी बिल पे कर दिया था। लाइट देखने के बाद वो नल भी चालू कर कर देखते हैं तो उसमें भी पानी आ रहा था। वो सरप्राइज़ हो जाते हैं कि उनका बिल किसने पे किया था। तभी उनके दरवाजे पर उनके क्रू मेंबर्स और एक्टर्स आते हैं। ये बिल उन्होंने ही पे किया था। जैक पूछता है कि क्या आपने ये सब किया? वो हाँ कहते हैं। वो मज़ाक में कहते हैं कि हमारे घर पर शॉवर लेकर हम ज़रा तंग आ गए थे, इसलिए तुम्हारे यहाँ पर आ गए। जैक उनसे पूछता है कि हमारे पास तो पैसे नहीं थे, तुमने ये सब अफोर्ड कैसे किया? डैनली कहता है कि दादी के पैसे मैंने चुरा लिए थे और थोड़े कम पैसों में ही काम हो गया। उनकी मूवी की एक्ट्रेस जिसका नाम था स्टेसी, वो वहाँ के वाटर और लाइट बिल लेने वाले को जानती थी। ये सब सुनकर जैक और मेरी उन्हें अंदर बुला लेते हैं। सब लोग वहीं पर फिर हैंग आउट करने लगते, डांस करते, बहुत एंजॉय करते हैं। डैनली थक जाता है और वहीं पर सो जाता है। जैक और कुछ क्रू मेंबर्स वहाँ पर गेम्स खेलते हैं। वहीं पर मिली स्टेसी के पास बैठकर बात कर रही थी। स्टेसी उससे कहती है कि कल जैक के साथ मेरा शूट है, इसके बारे में मेरी को पता नहीं था। स्टेसी कहती है कि जैक के साथ काम करने के लिए मैं ज़रा नर्वस हूँ। उससे पूछती है कि क्या तुम्हें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा अगर मैंने जैक के साथ आज थोड़ा सा प्रैक्टिस किया। मेरी कहती है कि मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। मेरी कोई बात अच्छी नहीं लग रही थी, पर फिर भी वो कुछ नहीं बताती। स्टेसी उससे कहती कि तुम दोनों तो सिर्फ फ्रेंड्स हो, तुम्हें क्यों दिक्कत होगी। ये सुनकर मेरी ने भी इसके लिए एग्री किया। वो कहती कि मुझे थोड़ी ना उसे शादी करनी है। स्टेसी ने कहा कि कल शूटिंग के वक्त तुम दोनों जिस तरीके से नर्वस हो रहे थे, ऐसा लग रहा था कि तुम दोनों के बीच में कुछ चल रहा है। मेरी कहती कि वो सिर्फ एक एक्टिंग थी। स्टेसी फिर कहती कि जैक के साथ मैं आज प्रैक्टिस करती हूँ, उसके साथ वो मेकआउट करेगी। मेरी उसे इसलिए हाँ कह रही थी क्योंकि उसे लग रहा था कि जैक स्टेसी को मना कर देगा। इसके बाद स्टेसी जैक के पास आती है, उसके कान में कुछ कहती है। जैक मेरी की तरफ देखता है और वो उसे ही देख रही थी। जैक फिर स्टेसी को हाँ कह देता है। इसके बाद वो रूम में चले गए। मेरी ये सब देखते ही रह जाती है। उसे देखकर बहुत बुरा लगता है। नेक्स्ट नाइट सभी लोग शूटिंग के लिए रेडी हो जाते हैं। जैक क्रू से अपने सीन के बारे में बात कर रहा था। क्रू मेंबर उनसे पूछता है कि आज उन्हें किसका सीन शूट करना चाहिए, लेस्टर और स्टेसी का या फिर लेस्टर और मेरी का। ये सुनकर जैक कहता है कि नहीं नहीं, मेरी और लेस्टर का साथ में शूट नहीं करेंगे, मेरी खुद उसके साथ शूट नहीं करना चाहेगी। जैक ऐसा इसलिए कह रहा था कि उसे पूरा विश्वास था कि मेरी के दिल में उसके लिए फीलिंग्स है। पर अब मेरी लेस्टर के साथ शूट करने के लिए स्टूडियो में आ चुकी थी। मेरी आकर कहती कि आज मेरा शूट है। जैक उससे कहता है कि यहाँ पर तुम कर क्या रही हो। वो कहती है कि आज मेरा लेस्टर के साथ शूट है। जैक ने कहा कि क्या तुम दो मिनट मुझसे बात कर सकती हो। मेरी हाँ कहती है। इसके बाद वो अकेले में बात करते हैं। जैक उससे पूछता है क्या मैंने तुम्हारे साथ कुछ गलत किया है। मेरी कहती कि नहीं। जैक पूछता है कि तुम फिर यहाँ पर कर क्या रही हो। मेरी कहती है कि जो तुम कर रहे हो वही मैं कर रही हूँ, एक्टिंग। एक्चुअल में मेरी जैक के साथ ऐसा इसलिए कर रही थी क्योंकि कल रात उसने मेरी के बारे में सोचा नहीं था और स्टेसी के साथ वो रूम में चला गया। अपने गुस्से के बारे में वो जैक को नहीं बताती। जैक उससे कहता है कि तुम अजीब बिहेव कर रही हो। मेरी कहती है कि मैं अजीब बिहेव कर रही हूँ, अजीब बिहेवियर तो तुम्हारा है।
तुमने ये सब शुरू किया है। जैक ने कहा कि मुझे लगता है कि तुम्हारे मन में मेरे लिए फीलिंग्स है। मैं कब से तुम्हारी फीलिंग्स के बारे में सोच रहा था। मेरी कहती कि अगर मेरी फीलिंग्स के बारे में तुम इतना सोचते हैं तो कल रात स्टेसी के साथ रूम में नहीं जाते। अब जैक को सारी बात समझ में आती है। ये सुनकर उसने कहा कि स्टेसी ने तो मुझसे कहा था कि तुम खुद चाहती हो कि मैं स्टेसी के साथ प्रैक्टिस करूँ। मेरी ने कहा कि मैंने उससे ऐसा कुछ भी नहीं कहा था। दोनों के बीच में काफी ज्यादा लड़ाई हो जाती है। जैक ने उससे कहा कि मैं तुमसे प्यार करता था। ये कहकर वो नाराज होकर वहां से चला जाता है। मेरी को सब चीजों का रियलाइजेशन हुआ और उसे रोकने की वो कोशिश करती है। तब तक बहुत देर हो चुकी थी। जैक कह देता है कि अब वो ये मूवी नहीं बनाएगा और ये कहकर वो स्टूडियो से बाहर चला गया। डैनली उसे रोकने की कोशिश करता है, पर जैक वहां से चला जा चुका था। अब इसके बाद का नेक्स्ट सीन डायरेक्टली तीन मंथ्स गुजर जाने के बाद ही आता है। एक कार्निवल में जैक काम कर रहा था। वो लोगों का टारगेट बन रहा था। वो हॉकी कॉस्ट्यूम पहनता है और लोग उस पर निशाना लगाते हैं। पैसे कमाने के लिए अब उसे ये सब करना पड़ रहा था। उस दिन स्टूडियो से जाने के बाद जैक ने कॉफी शॉप की नौकरी भी छोड़ दी थी। इसी बीच वहां पर डैनली आता है। डैनली को देखकर वो बहुत ही खुश था। वो दोनों बात करते हैं और डैनली उसका हालचाल पूछता है। डैनली उसे कहता है कि तुम्हारी वजह से हमारी फिल्म अधूरी रह गई, अब टाइम आ चुका है, तुम्हें वापस आना चाहिए। जैक इस बात के लिए साफ साफ इनकार कर देता है। डैनली ने जरा जोर डाला तो इस बात के लिए वो मान गया। वो दोनों डैनली के घर पर जाते हैं। वहां पर डैनली की वाइफ गुस्सा थी कि उसने एक वाइट आदमी को उनके घर पर लाया है। उसको इग्नोर कर कर डैनली उसे अपने स्टूडियो में लेकर जाता है। वहां पर वीडियो की एडिटिंग का काम चल रहा था। डैनली उसे सच्चाई बताता है कि उसके जाने के बाद मेरी बहुत ही सैड रहने लग गई। मेरी ने भी मूवी में फिर कोई भी सीन शूट नहीं किया। जैक रियलाइज करता है कि मेरी ने यह सब उसके लिए किया है। अब ये सुनकर वो मिली से मिलने के लिए जाता है। वो मेरी के रूम में जाता है और वो बाथरूम में थी। जैक बाथरूम के बाहर उसकी फीलिंग बताता है। वो कहता है कि उस रात में स्टेसी के साथ इंटीमेट नहीं हुआ था। स्टेसी को समझाने के लिए उस रूम में उसके साथ वो गया था। वो कहता है कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ। जैक उसे ये सब बता रहा था, तभी लेस्टर दूसरे रूम से नेकेड बाहर आता है। उसे देखकर जैक को लगता है कि लेस्टर और मेरी ये दोनों रिलेशनशिप में है। वो चिल्ला कर कहता है कि मुझे कुछ भी फर्क नहीं पड़ता कि तुम्हारे और लेस्टर के बीच में क्या है, मैं फिर भी तुमसे प्यार करता हूँ। वो चाहता है कि मेरी उसके साथ जिंदगी भर रहे। ये सारी बातें लेस्टर भी सुन लेता है। लेस्टर से कहता है कि हम दोनों के बीच में कुछ भी नहीं है। मैं मेरी को समझाने की कोशिश कर रहा था, पर फिर भी वो मान नहीं रहे। जैक उससे पूछता है, तुम यहाँ पर कर क्या रहे हो? लेस्टर ने कहा कि यहाँ का रेंट पे करने के पैसे मेरी के पास नहीं थे और इसी वजह से मैं यहाँ पर शिफ्ट हो गया। अब वही रेंट पे करता है। इसके बाद लेस्टर अपने रूम में चला जाता है। लेस्टर के जाते ही मेरी दरवाजा ओपन कर लेती है और दोनों गले मिलते हैं। वो दोनों बहुत खुश थे। इसके बाद जैक मेरी को अपने रूम में लेकर जाता है। इसके बाद जैक और मेरी दोनों साथ में थे और इसी के साथ ही मूवी एंड हो जाती है। पोस्ट क्रेडिट सीन में हमें पता चलता है कि उन सब लोगों ने मिलकर मूवी बनाई और सब लोग अब अमीर बन गए थे। उन्हीं के सक्सेस के साथ ये मूवी एंड हो जाती है। अगर आपको explanation अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक और comment जरूर कर दीजिएगा। मैं बहुत सारी मूवीज लेकर आता रहता हूँ, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन आइकन दबाना मत भूलिएगा। फिर से मिलेंगे और एक मूवी के साथ, तब तक के लिए thank you और आप अपने आप का ख्याल रखिए।